सिविल सर्वेंट्स निराश हो जाते हो क्या? लगता है सिलेबस बहुत ज़्यादा है। कैसे करेंगे? किताबें नहीं खरीद पा रहे। मालूम है कि ये पुस्तकें पढ़नी है, लेकिन नहीं खरीद पा रहे, आर्थिक स्थिति नहीं है। नौकरी करते हो, आठ घंटे, दस घंटे नौकरी में जाते हैं, आने जाने में जाते हैं। सिविल सर्विस की तैयारी के लिए समय नहीं मिलता, कैसे होगी तैयारी? निराश हो जाते हो। घर में बड़ी काएँ काएँ चाय चाय है, काएँ काएँ चाय चाय समझते हो ना? सब लोग आपस में लड़ने में लगे सीरियलों की तरह, फिल्मी सीरियल जैसे टीवी सीरियल होते हैं। सब आपस में जो है मनमुटाव में लगे हैं, लड़ने में लगे हैं, झगड़ने में लगे हैं। इतने ज़्यादा शोर होता है, कोई आपकी बात नहीं सुनता कि आप तैयारी कर रहे हैं। आपके घर में एक कोना नहीं है जिसमें बैठ के आप तैयारी कर सकें। आपके पास एक अलग से कमरा नहीं है जिसमें बैठ के आप तैयारी कर सकें। आपकी लिखने की स्पीड बहुत धीमी है, आपके पढ़ने की स्पीड बहुत धीमी है, आपकी वोकेबुलरी बहुत कमज़ोर है, आपको अंग्रेज़ी समझ में नहीं आती है, आपको सिलेबस का पता नहीं है। वो तो सिलेबस तो विज्ञापन में मिलेगा, जो भी लेटेस्ट एडवर्टीजमेंट है नेट पे पड़ा हुआ है उसमें मिल जाएगा सिलेबस आपको। लिस्ट ऑफ बुक्स अगर ना पता हो तो मुझसे पूछ सकते हो। वैसे मेरे फेसबुक के हर ग्रुप में मौजूद हैं लिस्ट ऑफ बुक्स, लेकिन इतनी किताबें खरीदने की धनराशि आपके पास नहीं है। बेटा, बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जिनका कोई उत्तर होता ही नहीं है। कई बार आप लोग सहानुभूति की दृष्टि से मुझसे सवाल करते हैं कि गुरुजी कुछ उपाय बताएंगे, लेकिन मैं सब बातों का एक ही जवाब आपको दे रहा हूं। परीक्षाएं सहानुभूति से पास नहीं होती। परीक्षा उत्तीर्ण सहानुभूति से नहीं होती कि एग्जामिनर आपसे इस बात के लिए सहानुभूति रखे कि कोविड में आपने बहुत सफ़र किया है, आपकी आय नहीं है, आपके माता पिता साथ नहीं देते हैं, आपके पिताजी दारू पी के घर आते हैं और माताजी को तंग करते हैं, परेशान करते हैं, पीटते हैं, या आपके घर में आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, आपके पास पढ़ने का कमरा नहीं है, किताबें खरीदने के पैसे नहीं हैं। इन बातों पर सहानुभूति रखकर एग्जामिनर आपको नंबर नहीं देगा। एग्जामिनर एक बहुत क्रूर प्राणी है, वो कंप्यूटर है पहली बात तो प्रिलिमिनरी एग्जाम का एग्जामिनर, और वो क्रूरतम प्राणी है सृष्टि का। वो आपकी किसी बात पे ध्यान नहीं देता, एक ही बात पे ध्यान देता है, पूछे गए प्रश्न का उत्तर आपको आता है या नहीं आता है। अगर नहीं आता है तो आप फेल हैं, आता है तो पास हैं।
इंटरव्यू बोर्ड इस मामले में भी, जबकि वो आमने सामने होते हैं, आप प्री पास करके आए हैं, मेंस पास करके आए हैं, पाँच में से दो लोग उन्हें लेने हैं, तीन लोग फेल करने हैं तो तीन फेल हो ही जाएँगे। वहाँ पर याद रखिए, कभी भी सहानुभूति कार्ड मत खेलिए इंटरव्यू में या मेंस में। मेंस के आंसर राइटिंग में कभी ऐसी बातें मत लिखिए जिस, जो आपको दयनीय बताती हूँ। पहली बात तो व्यक्तिगत बात मेंस के आंसर राइटिंग में लिखनी ही नहीं चाहिए। इंटरव्यू में व्यक्तिगत बात की गुंजाइश होती है क्योंकि वो आपसे व्यक्तिगत प्रश्न पूछते हैं, व्यक्तिगत बातें पूछते हैं। जैसे उन्होंने पूछा कि आपने आ, इस साल में इंटरमीडिएट किया है और चार साल बाद आपने ग्रेजुएशन, पाँच साल बाद ग्रेजुएशन किया है, जबकि तीन साल बाद करना चाहिए था, तो दो साल आपने क्या किया? तो यहाँ पर आप सिंपैथी कार्ड मत खेलिए कभी भी। ये मत बताइए, दयनीयता मत बताइए कि सर अरे क्या बताएँ, जैसे रियलिटी भी होती है कि सर क्या बताएँ, वो एक बच्चे ने अभी हमें लिखा कि उसके पिताजी गुजर गए थे, ये हुआ वो हुआ, तमाम बातें लिखी। वो लड़का प्लेटिनम बैच लेकर भी पढ़ता नहीं है, शुरू से नहीं पढ़ता। तो गुरुजी केवल, यानी कि मैं केवल इतनी ही सहानुभूति उसे दे सकता हूँ, क्योंकि बेटा जो चला गया वो पिता का स्थान तो कोई ले नहीं सकता, जो चला गया उसको कोई वापस तो दुनिया में ला नहीं सकता। मैं केवल इतना कर सकता हूँ, भाई चलो दो महीने एक्स्ट्रा ले लो, कोर्स पूरा कर लो, दो महीने और दे देंगे, इतना ही कर सकता हूँ। एग्जामिनर ये भी नहीं करेगा, इंटरव्यू बोर्ड ये नहीं मानेगा कि आपने जो कारण आपने बताए उनको ठोस कारण चाहिए। सहानुभूति कार्ड नहीं खेलना है। देखिए, एक प्रश्न का उत्तर कई तरह से दिया जा सकता है। एक छात्र है जिसके पिता गुजर गए, माँ गुजर गई कोरोना में, कोविड में, बड़ी दयनीय स्थिति है, घर की आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई, बहुत दयनीय स्थिति है, जैसे तैसे करके मजदूरी करके पैसे कमाता है और इंटरव्यू तक पहुँचा है। तो वो ये बातें इंटरव्यू में नहीं बताएगा कि मैंने ग्रेजुएशन करने में एक साल मेरा इसलिए बर्बाद हो गया। वो ये कहेगा सर कुछ पारिवारिक परिस्थितियाँ थीं जिसके कारण मैं नहीं कर सका और वो परिस्थितियाँ अनअवॉइडेबल थीं, मेरे हाथ में नहीं थी, इसलिए मैं नहीं पढ़ पाया। एग्जामिनर्स बिल्कुल, इंटरव्यू बोर्ड बिल्कुल संतुष्ट होगा, हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाई होगा और वो आपके इस उत्तर को अच्छा मानेगा। लेकिन अगर आप दयनीयता दिखाने लगे, अगर आप उनकी सहानुभूति प्राप्त करने की कोशिश करने लगे, तो इंटरव्यू बोर्ड अंदर ही अंदर आपसे नाराज़ हो जाता है। उसे लगता है कि आप सिंपैथी कार्ड खेल रहे हैं और आप जानबूझ के उनको प्रभावित करना चाह रहे हैं जिससे कि वो आपको नंबर दे दें, दया करके नौकरी आपको दे दें। कुछ लोग वहाँ जाकर सिंपैथी कार्ड खेलने लगते हैं, सर घर में मैं ही अकेला कमाने वाला हूँ, दो बहनें शादी के लिए हैं, दो भाइयों के मुझे नौकरी का इंतज़ाम करना है और मैं ही अकेला कमाने वाला हूँ। और सर कुछ लोग तो ये भी कहने लगते हैं, सर भाई तो आवारा हैं, कुछ करते नहीं हैं और बहुत परेशानी है सर, मुझे नौकरी की सख्त ज़रूरत है सर। इन लोगों को नौकरी नहीं मिलती, याद रखिए, कभी भी।
तो सिंपैथी कार्ड आपको बिल्कुल नहीं खेलना है कहीं भी, न तो मेंस में मेंस में तो गुंजाइश नहीं है, लेकिन मेंस में भी नहीं खेलना है, इंटरव्यू में भी नहीं खेलना है। मेरे पिताजी एग्जामिनर थे, मैं भी एग्जामिनर रहा हूँ मेंस का। मेरे पिताजी यूपी बोर्ड के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के एग्जामिनर थे। तो स्टूडेंट जो है चिट्ठियाँ लिख रख दिया करते थे, कॉपियों में चिट्ठियाँ लिख दिया करते थे। लड़कियाँ लिख दिया करती थी कि मैं मेरी शादी नहीं हो रही है, एग्जामिनर साहब मुझे पास कर दीजिए, मैं पास नहीं हुई तो मैं, मेरी बहुत दुर्दशा होगी। एग्जामिनर साहब मैं ससुराल में रहती हूँ, अगर इस साल मुझे मौका है खाली। इस तरह के सिंपैथी कार्ड खेलने वाली चिट्ठियाँ लिखी होती थी। एक में तो एक रुपये का नोट भी उस ज़माने में या दो रुपये का नोट भी चिपका हुआ था। पिताजी इन सबको रिपोर्ट कर देते थे और एग्ज़ाम से फेल कर देते थे। वो बहुत सख्त थे इस मामले में, बिल्कुल सिंपैथी कार्ड पे ध्यान नहीं देते थे। तो इसको कार्ड कहते हैं, सिंपैथी कार्ड। जैसे कि पत्ते, ताश में पत्ते खेलते हैं। मुझे ताश खेलना नहीं आता, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि ये कार्ड है। मैं यूपीएससी की एक परीक्षा का एग्जामिनर रहा हूँ और मेंस जैसी परीक्षा थी, उसमें भी कुछ लोग सिंपैथी कार्ड खेलने का प्रयास करते थे, लड़कियाँ खास करके बहुत ज़्यादा प्रभावित करने के प्रयास करती थी। मतलब अलग से तो लगा नहीं सकती थी, लेकिन वो उसी में लिखते लिखते बीच में अपनी दयनीय दशा का वर्णन कर दिया करती थी। गलत है ये सब। मैंने हालांकि उन्हें फेल नहीं किया, उनकी रिपोर्ट नहीं की कभी भी पिताजी की तरह, लेकिन मैंने उस पर ध्यान भी नहीं दिया। इस वजह से मैंने उनको पास नहीं किया कभी भी। एग्जैक्टली कभी भी दुनिया से सहानुभूति मत प्राप्त करिए। देखिए, एक बात तय है कि अगर आपकी परिस्थिति चाहे जो हो, लेकिन अगर आपको एग्जाम में पूछे गए प्रश्न का उत्तर नहीं आता है तो आप पास नहीं होंगे। इसलिए अपने पंख झाड़ के उठ बैठिए, पंख समेट के नहीं बैठिए। एक पक्षी जो भीग गया है वो बीच में अचानक पंख फड़फड़ा के उठता है, पानी को झाड़ के उठता है और लंबी उड़ान भरने को तैयार हो जाता है। उस पक्षी से सीखिए। ये दुनिया वाले कुछ नहीं देंगे तुम्हें, दुनिया वाले तुम्हें कोई सहानुभूति नहीं देंगे, शाब्दिक सहानुभूति दे सकते हैं बस, इससे ज़्यादा नहीं। शब्दों की सहानुभूति दे सकते हैं वो भी कुछ लोग, तमाम लोग तो वो भी नहीं देंगे। मैं भी तुम्हें बेटा शाब्दिक सहानुभूति ही दे सकता हूं। जब तुम लोग कुछ ऐसी बात मुझे बताते हो, मैं तो वो भी दे देता हूं शाब्दिक सहानुभूति, लेकिन तमाम कोचिंग वाले सर तो वो भी नहीं देते। ये तमाम बड़े बड़ी वेबसाइट्स जितनी भी हैं, रोमन सैनी से कुछ पूछ के देख लीजिए आप, कोई जवाब मिल जाए आपको, जो है वो डॉक्टर विजय अग्रवाल से कोई उत्तर मिल जाए तो चुनौती है। आप किसी भी कोचिंग वालों से, दिव्य कीर्ति से कोई आपको उत्तर मिल जाए, उनकी वेबसाइटों पर किसी पर भी कुछ भी पूछ के देख लीजिए, मैं हर एक को उत्तर देता रहा हूँ, चाहे मेरे पेड क्लास में हो या ना हो। आप सब लोग ये बात जानते हैं, आपसे ज़्यादा कौन जानता होगा? P one P two batch वालों से ज़्यादा कौन जानता होगा? आपके हर पर अगर आपने पूछा है तो उत्तर दिया है।
सिंपली आपने राम जोहार की है नमस्ते नमस्कार किया है तो भले उत्तर ना दिया हो, लाइक ज़रूर कर देता हूँ ऐसे में। ज़्यादा अच्छा लगता है तो लव का चिन्ह बना देता हूँ। कुछ और अच्छा होता है तो उत्तर दे देता हूँ, गॉड ब्लेस you लिख देता हूँ। कभी कभी जब मेरा मूड ख़राब होता है तो मैं चार पाँच दिन तक नहीं देखता हूँ कमेंट्स को, तब बात अलग है, आपको कोई उत्तर ना मिला हो। मूड भी आप ही लोग ख़राब करते हैं, दूसरा कोई नहीं करता। तो निराश मत होइए, नर हो ना निराश करो मन को। नर और नारी जो भी आप हैं या और कोई भी हैं इन दो के अलावा, तो मन को निराश करने की ज़रूरत नहीं है। भाई आजकल तो L G B T P Q R S T U V W X Y Z सभी होते हैं, तो इसलिए जो है वो कह देना ज़रूरी है, क्या पता कोई हो उनमें से और वो उसके हाथ में भी नहीं है और वो बेचारा भी नहीं है, तो इसलिए सबका सम्मान करते हुए हर जेंडर की बात है। नर का मतलब यहाँ सभी से है, मनुष्य से मतलब है। आप मनुष्य हैं, मन को निराश मत करिए। ये तो काफिया बिठाने के लिए कवि ने लिख दिया है, नर हो न निराश करो मन को, नारा नारा निराश में नारा, तो इसलिए, वरना तो अर्थ यही है कि आप मनुष्य हैं, अपने मन को निराश न करिए। लेकिन ये ध्रुव सत्य को और इस काल चक्र को पहचानिए। काल चक्र को कि जो समय चल रहा है बहुत तेजी से दौड़ रहा है, आपकी उम्र निकल रही है, आपके पास पुस्तकें भी नहीं हैं, आप सिलेबस किससे करेंगे? फ्री की टेलीग्राम की किताबें कितनी पुरानी हैं आपको नहीं पता। गूगल बुक्स तो सबसे सड़ी हुई किताबें होती, एकेडमिक किताबें तो ठीक है गूगल बुक्स पे, उनकी लिपि से ही पता लग जाता है, स्क्रिप्ट से ही, उनके फॉन्ट से ही कि कितनी सड़ी हुई किताबें, कितनी पुरानी किताबें। पता नहीं गूगल बुक्स पर नई किताबें क्यों नहीं डालते लोग। टेलीग्राम में भी पुरानी चल रही, लक्ष्मीकांत का सेकंड एडिशन है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, हिंदी मीडियम का। सेकंड एडिशन में उतना कुछ नहीं है। अब आपको चाहिए लेटेस्ट एडिशन की किताबें, तो बेटा कैसे काम चलेगा? मैं ये नहीं कहता कि बाई बोरो और स्टील कि खरीदो, उधार लो या चुराओ, लेकिन उधार तो ले सकते हैं अगर ले सकें तो। मैं मैंने कभी ऋण नहीं लिया, ईश्वर की बड़ी कृपा रही। मेरे पिता का नियम था कि न ऋण लेंगे न देंगे, मेरा भी ये नियम था, न लेंगे न देंगे। मैं देता भी नहीं। अपने जितने कर्मचारी हैं, ड्राइवर वगैरह जो भी हैं, कर्मचारी घर के काम करने वाले, उनको स्पष्ट निर्देश रहता है कि जितने दिन काम कर चुके हैं उतना तक वो जो है एडवांस ले सकते हैं। अगर पंद्रह दिन हो गए हैं काम करते हुए तो पंद्रह दिन की तनख्वाह एडवांस में ले सकते हैं।
लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। जो काम नहीं किया है वो पैसा मैं नहीं देता उधार के तौर पे किसी भी तरह। मांगते भी नहीं है। समझ गए हैं तो मांगते भी नहीं है। मेरी गली में एक हलवाई है, उनकी आदत पड़ी हुई है कि वो लाख दो लाख मांगते रहते हैं हमेशा। मैंने एक बार साफ कह दिया, मैंने कहा मैं नहीं दे सकता, ये नहीं कि मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं दूंगा नहीं। उधार आप मांगो, आपके सामने गिड़गिड़ाएं, हम कह रहे भाई मेरे पास नहीं, अरे भाई मेरे पास नहीं, मैं नहीं दूंगा। और दोबारा मुझसे ना कहा जाए, आप चाहे सामान मुझे बेचो या ना बेचो, लेकिन मैं नहीं दूंगा। मेरा नियम नहीं है, ना लेता हूँ ना देता हूँ। बेटे ये नियम मैंने बनाया और मैंने पूरा मकान बनवा लिया, तीन मंजिल से ऊपर मकान बन गया। जिस दिन फिनिशिंग पूरी हुई है उस दिन एक पैसा किसी का उधार नहीं था। रोड़ी, गिट्टी, बजर, बदरपुर, सीमेंट, प्लम्बर, फलाना डिमक, किसी का एक पैसा उधार नहीं था। मैं तुरंत तुरंत चुकाता रहा, पूछता रहा भाई बताओ कितना हो गया, अच्छा इतना, चलो इतना ले लो, चलो इतना ले लो, इतना ले लो, इतना रख छोड़ा जिससे लास्ट में भाग ना जाए। ये लोग बदमाश भी होते हैं, तो इसलिए उनका थोड़ा सा रखे रहे। जब फिनिशिंग हो गई पूरा पैसा चुका दिया, ख़त्म, कोई किसी का उधार नहीं। लेकिन बेटा अगर आपके पास ये सुविधा नहीं है और आपको अगर उधार लेना पड़ता है अपने करियर के लिए तो लीजिए, चुका सकें तो लीजिए। दूसरी बात, मैंने उधार नहीं लिया, लेकिन मैंने घर की चीज़ें भी मेरी माँ ने बेची, सोना बेचा, जेवरात बेचे मुझे पढ़ाने के लिए। उनके कान सूने थे जिस समय मैं पीसीएस हुआ। नाक में बस एक लौंग पहनती थी। वो ज़माना फिल्मी ज़माना था नहीं कि जो महिलाएं मंगलसूत्र पहनती हों। एक नाक में लौंग पहनती थी, कान उनके सोने थे, क्योंकि वो कान के जो भी थे वो तीन सौ रुपये में, तीन सौ रुपये तोले सोना था उस ज़माने में, मेरी शादी के टाइम पर। तो तीन सौ रुपये में वो कान के जो आभूषण थे वो बिक गए थे, बेचने पड़े थे। घर में एक टुकड़ा सोने का नहीं था। तो जब मैं ट्रेजरी अफसर हुआ तो जब पैसे बचाए तो सबसे पहला काम मैंने माँ के कर्णफूल बनवाने के लिए ही सबसे पहला काम किया। कारण यह है कि हम उधार नहीं लेने वाले थे, लेकिन तैयारी के लिए मुझे जो धनराशि की आवश्यकता थी रिसर्च में, तमाम चीज़ों में, उसके लिए मुझे घर की चीज़ें भी बेचनी पड़ गई। कोई बात नहीं, ईश्वर कृपा से इतनी हो गई कि अब खरीदने की गुंजाइश नहीं है, जगह नहीं है रखने की। मन होता है कि ये खरीद लें, लेकिन जगह ही नहीं है, छोटा सा घर है, क्या कर सकते हैं। तो ये मैं आपको उद्बोधन इसलिए दे रहा हूँ कि बेटे करियर बड़ा महत्वपूर्ण है, आप अगर I S P C S बन जाएँगे तो सारे उधार चुकता कर लेंगे, सारी चीज़ें कर लेंगे। और हाँ, एक कन्फ्यूज़न मत रखना, ये मैं आपसे इसलिए नहीं कह रहा कि आप उधार लेके मेरी फ़ीस भरिए, मेरे कोई पेड क्लास के, बिल्कुल नहीं, मैं इसके लिए बिल्कुल नहीं कह रहा। आप बिना किसी पेड क्लास के भी I S P C S बन सकते हैं, प्रोवाइडेड आप सिलेबस पूरा करें और S B B N R formula अपनाएं। कंप्लीट सिलेबस, सारी बुक्स, सारे बैक ईयर पेपर, नोट्स बनाएं और रिवीजन करें, S B B N R ये फार्मूला अपनाएंगे तो आपको मेरा पेड बैच भी लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसलिए नहीं मोटिवेट कर रहा, गलतफहमी मत रहना कि उधार लेके मेरी फीस भर दो, कोई सा बैच ले लो, बिल्कुल मत लो। आप लोग लेंगे नहीं, मुझे पता है, जो किसी बैच में है उनकी बात नहीं है, लेकिन जो सिर्फ पी वन पी टू में है अगर ले सकते तो मुझे पता है कि उन्हें मेरे में इतनी आस्था है कि मेरा कोई ना कोई बैच वो ज़रूर ले लेते। जो लोग ले सकते हैं तो वो लेंगे ही, उनके लिए मैं नहीं कह रहा कि आप आ, <laughs> किसी न किसी तरह से उधार लेके वो घर की चीज़ें बेच के मेरा, नहीं नहीं, नेवर नेवर नेवर, बिल्कुल नहीं, ये मैं कतई नहीं चाहता। लेकिन अगर पुस्तकें खरीदने के लिए आपको उधार लेना पड़ता है, अगर पुस्तकें खरीदने के लिए आपको कुछ बेचना पड़ता है तो बेचिए। किताबों से ज़्यादा अनमोल कोई चीज़ नहीं है। किताबें खरीदिए, तैयारी करिए। एग्जामिनर ये नहीं पूछेगा कि आपके पास क्या सुविधा थी क्या नहीं थी। God bless you.